Barabanki में पुलिस वालों ने मिलकर के एक पुरोहित को किस तौर पर जमकर के पीटा है। कथा कराने आए थे ये पुरोहित। बताया ऐसा जा रहा है कि वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस वालों ने एक पुरोहित की जमकर के पिटाई की। तहसील Fatehpur के निवासी बताए जा रहे हैं ये पुरोहित सर्वेश कुमार मिश्रा। मसौली थाना क्षेत्र के Bansa गांव की यह घटना है, जहां पर पुलिस वालों की एक करतूत देखी।
बात ये थी कि हम लोग Bansa से क्रॉस कर रहे थे, काम से गए थे, फिर वहाँ पे हमने गाड़ी देखी पुलिस वालों की, तो हम रुक भी गए। फिर आगे पुलिस वाले भी खड़े थे, तो हमने सोचा भाई हो सकता कोई बवाल हो गया हो, तो हम लोग रुक गए उसी जगह पे। फिर उधर से इशारा हुआ कि आप सब लोग वापस हो जाओ। फिर दुकान वाले से भी हमने पूछा कि भैया क्या बात है, यहाँ कोई रोकथाम है, कोई जाने नहीं देता। तो दुकान वाले भी नहीं कहा हाँ भैया आगे नहीं जाने देते, तो हम तुरंत वहाँ से वापस हो पड़े। फिर हम बाइक पे बैठे भी गाड़ी स्टार्ट ही कर रहे थे, बस पीछे से दौड़ के आए दो लोग और फिर हमें पीटने लगे। ये भी नहीं पूछा कहाँ जा रहे हो, क्या बात है, हम लोगों की कोई गलती भी नहीं थी।
तो वाहन चेकिंग के दौरान कैसे एक पुरोहित की जम करके पिटाई की है पुलिस की टीम ने, पुलिस के अमला ने। पुरोहित ये कह रहे हैं कि हम लोगों के बिना किसी गलती के पुलिस ने, खाकी ने किस तौर पर इस अंदाज में जुल्म ढाया। देखिए, पीठ में चोट के निशान हैं जो कि पुलिस की बर्बरता की गवाही दे रही हैं। हमारे सहयोगी सरफराज हमारे साथ में जुड़ रहे हैं। सरफराज, क्या है पूरा मामला? आखिर इस तरीके से आप जालिम खाकी की ये तस्वीरें जो सामने आई हैं, इस पर कोई कार्रवाई हुई अब तक?
देखिए, आपको बता दें, योगी सरकार जो है हमेशा हिदायत देती रहती है कि कोई भी पीड़ित आए उसकी उसकी समस्या सुनी जाए, लेकिन उसका अपोजिट बिल्कुल Barabanki पुलिस करती है। वो सुनती नहीं है, पहले पीटती है, उसके बाद में उसका हालचाल लेती है। तो यही माजरा जो है Barabanki के मसौली थाने में हुआ और जिस तरह से Barabanki पुलिस ने उसको बर्बरता से पीटा है वो बहुत ही दुखी है, दुखी है पीड़ित किसको क्यों मारा गया, उसकी क्या गलती थी। आज Barabanki एसपी से शिकायत करने के लिए यहाँ पे एसपी ऑफिस आया हुआ है। जी।
शुक्रिया सरफराज इन तमाम जानकारी के लिए।